नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। सीजी व्यापम द्वारा कंप्यूटर से पूछे जाने वाले प्रश्नों को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, जो कि विभिन्न परीक्षाओं में अलग अलग समय में पूछे गए थे। आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे श्रम निरीक्षक भर्ती परीक्षा, जो कि 2015 में आयोजित हुई थी और इसमें 20 क्वेश्चन कंप्यूटर से पूछे गए थे, जो कि अभी आने वाले छत्तीसगढ़ छात्रावास अधीक्षक भर्ती परीक्षा 2024 के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकते हैं, क्योंकि छात्रावास भर्ती परीक्षा में 30 प्रश्न कंप्यूटर से पूछे जाएंगे और इन 30 प्रश्नों में से 50 प्रतिशत प्रश्न हल करना आ, मतलब 50 प्रतिशत प्रश्न सही होना अनिवार्य है, अन्यथा जो है आपका आगे चेक नहीं होगा। ठीक, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसमें हम लोग पुराने क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। क्वेश्चन काफ़ी रिपीट हो रहा है, तो आप लोग यह वीडियो श्रृंखला को ध्यान से देखिएगा, रोज देखिएगा। काफ़ी सारे वीडियोस पहले ही अपलोड हो चुके हैं। सीधे हम लोग क्वेश्चन पर चलते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है, गूगल सर्च इंजन का उपयोग किसे खोजने के लिए किया जाता है? गूगल सर्च इंजन है, आप सभी को पता है, काफ़ी बार पूछा भी गया है। तो गूगल सर्च इंजन का उपयोग किसे खोजने के लिए किया जाता है? तो यहाँ पर देखिएगा, आप टेक्स्ट को खोजने के लिए करते हैं, इमेज को खोजने के लिए करते हैं, वीडियो को खोजने के लिए करते हैं, मतलब कि आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। हर चीज को खोजने के लिए हम जो है गूगल का सहारा लेते हैं। अगला दिया है, जब कभी ई एक्स ई फाइल एग्जीक्यूट होता है तब कौन सा वायरस कंप्यूटर को प्रभावित करने के लिए एग्जीक्यूटेबल हो जाता है? ये वायरस एग्जीक्यूटेबल फाइल्स के साथ जुड़ जाते हैं। तो इसका आंसर होगा बी, फाइल वायरस, मतलब कि फाइल के साथ जो भी वायरस होते हैं उनके बारे में। ठीक, अगला दिया हुआ है, लाइट पेन क्या है? लाइट पेन क्या है? क्या ये इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है, ये आपको बताना है। तो लाइट पेन जो है एक इनपुट डिवाइस है, ध्यान रखना, एक इनपुट डिवाइस है, लाइट पेन एक इनपुट डिवाइस है। ठीक, अगला देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन दिया है, डॉक्यूमेंटेशन, मूवीज, इमेजेस और फोटोग्राफ्स को स्टोर किया जाता है। भाई इनको कहाँ स्टोर किया जाता है? मतलब कि कुछ भी डॉक्यूमेंट हो, मूवी हो, इमेज हो, फोटोग्राफ हो, ऑडियो हो, वीडियो हो, तो इन सब चीज़ों को कहाँ स्टोर किया जाता है, कहाँ पर रखा जाता है? तो ये होगा फाइल सर्वर में। ठीक, फाइल सर्वर में इसको जो है रखा जाता है, फाइल सर्वर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है? तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। तो देखिएगा, जो ट्रोजन है ना, ट्रोजन हॉर्स, ये जो है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर नहीं है। ठीक, सी आंसर होगा स। अगला क्वेश्चन दिया है, स्टोरेज डिवाइस का सही क्रम है। स्टोरेज डिवाइस का सही क्रम आप लोग बताइए। तो स्टोरेज डिवाइस मतलब जो अलग अलग जो स्टोरेज डिवाइसेस हैं उनका सही क्रम आपको बताना है। तो देखिएगा, सबसे पहला है आ, सबसे पहले जो है सीडी आ जाएगा, ठीक, जो 700 एमबी कुछ का होता है। ठीक, उसके बाद डीवीडी आएगा जो कि लगभग लगभग साढ़े चार पाँच हज़ार जीबी, सॉरी साढ़े चार पाँच जीबी से अधिक का होता है। ठीक, सीडी जो है 700 सौ एमबी और डीवीडी जो है लगभग साढ़े चार जीबी के ऊपर। पेन ड्राइव की अगर हम बात करें तो पेन ड्राइव जो है अलग अलग कैपेबिलिटी के साथ आते हैं, एक जी बी, दो जी बी, तीन जी बी, चार जी बी, तीन जी बी का नहीं आता है, एक, दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस इस टाइप से आता है, चौंसठ, एक सौ अट्ठाईस इस टाइप से, ठीक। उसके बाद जो सबसे बड़ा होता है वो होता है H D D, hard disk, ठीक, हार्ड डिस्क, इसकी स्टोरेज कैपेसिटी जो है बहुत ज़्यादा होती है, ठीक। तो यहाँ पर C D, D V D, pen drive, फिर हार्ड डिस्क, ये हो जाएगा। अगला दिया है इनमें से कौन एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम इनमें से कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। तो माइक्रोसॉफ्ट एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ठीक, ध्यान रखेंगे। अगला दिया हुआ है एक छोटे या बुद्धिमान डिवाइस इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह एक के भीतर होता है, ठीक। एक छोटा या बुद्धिमान डिवाइस इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह एक छोटे के भीतर होता है। तो इसका क्या आंसर होगा भाई, सेंसर, ठीक। अगला क्वेश्चन है इनमें से कौन सा मल्टीमीडिया प्रणाली का एक अभिलक्षण है। मल्टीमीडिया, मल्टीमीडिया जिसमें पिक्चर, वीडियो, ऑडियो, पिक्चर मतलब फोटोज, ठीक, ऑडियो, वीडियो, ये सारा चीज आ जाता है ना मल्टीमीडिया में। तो कौन सा अभिलक्षण नहीं है ये आपको बताना है। तो ये हो जाएगा हाई डाटा रेट्स और हाई स्टोरेज, ये दोनों हो जाएगा, अ एवं ब। अगला क्वेश्चन है शॉर्टकट, खालिस्तान शॉर्टकट की का उपयोग एक वर्ड फाइल को पूरा कंटेंट सेलेक्ट करने के लिए होता है। मतलब कि वर्ड फाइल में अ, पूरे कंटेंट को सेलेक्ट करने के लिए, मतलब सिलेक्ट ऑल करने के लिए क्या प्रेस करना होता है, कौन सा शॉर्ट की होता है, ये आपको बताना है। बड़ा ही सिंपल है, control plus A, control plus A आप अगर प्रेस करेंगे, दबाएंगे तो जो पूरा जो कंटेंट है वो सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक। अगला दिया है निम्न में से कौन सा software multi user multitasking type sharing operating system है, ठीक। इस तरह का कौन सा सॉफ्टवेयर है, तो इस तरह का जो सॉफ्टवेयर है वो है यूनिक्स, ठीक, यूनिक्स बी अर्थात ब। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है प्रिंटर की गुणवत्ता मापी जाती है। तो भाई प्रिंटर की गुणवत्ता किस प्रकार मापी जाती है, अच्छा क्वेश्चन है। एक वर्ग इंच में बिंदुओं की संख्या के आधार पर जो है प्रिंटर की गुणवत्ता मापी जाती है। एक वर्ग इंच मतलब एक वर्ग इंच मतलब एक इंच चौड़ा, एक इंच लंबा, इसमें जो है बिंदुओं की संख्या के आधार पर किसी प्रिंट का गुणवत्ता मापा जाता है। पीडीएफ का पूरा नाम क्या है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पीडीएफ आज हर कोई यूज करता है पीडीएफ, ठीक। तो इसका फुल फॉर्म आपको बताना है, पूरा नाम आपको बताना है पीडीएफ का। तो इसका पूरा नाम होता है portable document format, portable document format, PDF का फुल फॉर्म।
अगला क्वेश्चन दिया है आईपी एड्रेस में कितने बिट होते हैं? आईपी एड्रेस में कितने बिट होते हैं? तो इसमें जो है 32 बिट होते हैं आईपी एड्रेस में, 32 बिट, 32 बिट। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो इनमें से ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। सिंपल सा क्वेश्चन इसको मैं बोलूंगा, ठीक। तो यहाँ पर देखिएगा जो लाइनक्स है ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, एंड्रॉयड भी ऑपरेटिंग सिस्टम है जो अधिकतर मोबाइल्स में यूज होता है ना, मैक भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, बट जो सैमसंग है ये एक मोबाइल कंपनी है, ठीक, न कि ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक। तो आसान सा क्वेश्चन था, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वेश्चन रिपीट होते हैं, ध्यान रखना। अगला दिया है इनमें से कौन सा कंप्यूटर का इनपुट डिवाइस है। इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस को ध्यान में रखना हमेशा पूछा जाता है, कौन सा इनपुट है कौन सा आउटपुट है। तो यहाँ पर देखो अगर हम इनपुट मतलब जो भी हम डाटा कंप्यूटर में देते हैं जिस भी डिवाइसेस के माध्यम से, वो सारे डिवाइसेस क्या हैं, इनपुट डिवाइस। जैसे कि मैं यहाँ पर टच कर रहा हूँ तो जो टच स्क्रीन है ये भी क्या है, इनपुट डिवाइस है, और आप जिस मॉनिटर पर देख रहे हैं वो आपका आउटपुट डिवाइस है, ठीक। तो स्कैनर से किसी डॉक्यूमेंट को स्कैन करते हैं तो उससे जो है कंप्यूटर को इनपुट मिलता है, ठीक। तो यही जो है इनपुट डिवाइस है। बाकी प्रिंटर आउटपुट डिवाइस है, प्लॉटर आउटपुट डिवाइस है, प्रोजेक्टर भी आउटपुट डिवाइस है, ठीक। अगला क्वेश्चन दिया है एक प्रिंटर जिसका उपयोग ग्राफिक प्रिंट करने हेतु नहीं किया जा सकता, मतलब जो ग्राफिक है उनको प्रिंट करने के लिए नहीं किया जा सकता, वैसा प्रिंटर कौन सा है? तो ये प्रिंटर है डेजी व्हील प्रिंटर, इससे जो है ग्राफिक वगैरह प्रिंट नहीं किया जा सकता। अगला क्वेश्चन दिया है बढ़ती भंडारण क्षमता के अनुसार भंडारण मध्यम का सही भंडारण माध्यम का सही क्रम है। तो ये जो है अभी पीछे हम लोगों ने एक क्वेश्चन देखा था, कुछ कुछ वैसे ही टाइप का क्वेश्चन है ना, ठीक। बढ़ती भंडारण क्षमता के अनुसार भंडारण माध्यम का सही क्रम है। सीधा सरल शब्दों में ये पूछ रहा है कि जो स्टोरेज डिवाइसेस हैं उनको छोटे से बड़े में आपको बताना है, ठीक। तो यहाँ पर देखिएगा सबसे छोटा अगर मैं बोलूँ तो डी सी डी है, ठीक, सी डी सात सौ एम बी, सी डी यहाँ इसको हम लोग ले लेते हैं। सेकंड में आ जाएगा D V D, C D सात सौ एम बी, डी वी डी जो है लगभग चार दशमलव पाँच जी बी के ऊपर होता है, ठीक। उस पर ब्लूरे होता है, ब्लूरे के बाद जो है एच वी डी, ठीक। तो इस तरह से आपका जो उत्तर हो जाएगा द। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है यू आर एल का पूरा नाम है। You are U R L आप लोग अक्सर इंटरनेट पर जब ब्राउजिंग करते हैं, सर्फिंग करते हैं, तब आपको ये देखने को मिलता होगा, ठीक। तो यू आर एल का पूरा नाम है यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर, ठीक, यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर।
अगला क्वेश्चन है जो कि वीडियो का आखिरी क्वेश्चन होगा, कौन सा एम एस एक्सेल का एक्सटेंशन है? एम एस एक्सेल इसका एक्सटेंशन कौन सा है, मतलब कि एम एस एक्सेल की जो फाइल्स होंगी उसके नाम के आखिर में क्या लगा हुआ होगा, तो एक्स एल एस ये लगा हुआ होता है ना, तो ये जो है एम एस एक्सेल का एक्सटेंशन है। तो आप लोगों को जो है एक्सटेंशंस भी ध्यान में रखना चाहिए कि M S Word, M S Excel, M S PowerPoint, P D F, J P, image, video, audio, इनका एक्सटेंशन क्या है ये आपको ध्यान में रखना होगा। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा, कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए जरूर बताइएगा, कोई भी डाउट हो जरूर बताइएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।